बेसिकली एबाउट एक केस जो 1990 में 21 माई को हमारे जो मीरवाईज थे फारुक साहब उनकी निधन हुआ था उनकी कतल हुई थी टेररिस्ट के हाथ हिजबुल मुजाहिदिन टेररिस्ट के हाथ हुआ था और वो केस जो है पोली स्टेशन नगीन में इसकी केस रेजिस्ट्रे थी बाद में वो केस पोली स्टेशन नगीन से CBI को ट्रांसफर कर दी गई CBI की केस नंबर बगारा हमने आपको इमेल के जड़िये बता देंगे तो वो एक लंबा सा नंबर होता है और वो केस इन्वेस्टिकेट करने के बाद CBI ने स्पेसल बेजिकनेटेड टाड़ा कोट जो दिल्ली में है वहाँ पे उन्होंने एक कातल को एक अक्यूस्ट को सजा दिल्वाया उसमें कन्विक्शन हुई कोट ने उसको लाइफ सेंटेंस कर दिया उसको उमरकेद उसके खिलाप जो है गोसित कर दिया गया इन्वेस्टिकेशन के दोरान ये पाया गया कि इसमें पाँच अक्यूस्ट थे तो पाँच अक्यूस्ट जो थे उसकी गिरोह का जो कमैंडर था वो था अब्धुल्ला भंग्रू पर जब केस ट्राइल हुआ, इन्विस्टिकेशन के बाद, सिर्फ एक बंदे को पकड़ा गया था, वो था आयूगडार तो आयूगडार के खिलाब लंबा केस चला और केस जो है, F.I.R. 61-1990, ओरिजिनल पुलिस्टेशन नगीन का, वो केस जाके 2009 में खतम हुआ, यानि कि कम से कम दस साल उसको लग गए, नो साल लग गए उसको, टाडा कोट में जब कन्विक्शन हुई, आयूडार को लाइफ सेंटेंस हो गया और बाकी चार जो थे, वो जब ट्राइल में गए तो वो चार लोग भगोडे थे, देवरावल अप्सकंडी, उसमें जो में गिरो का जो लीडर था, अब्दुला बंगरू, वो ट्राइल के दोरान एंकाउंटर में मरा जया, यानि कि एक्चुली चार लोग जो है, इंगल शिगन करके एक और अक्यूजड था, वो भी मरा गया, इंकाउंटर में, उसके बाद दो बंदे जो है, वो भागने में काम्याव रहे, उनका नाम है जावेद भट और आयूब भट, जावेद भट जो है, अजबल खान है, उनका कोड ने, लेट हबिबल्ला भट, पहले वाले जो है, वो नटीपुरा स्रिनगर के हैं, अब जैसे टिपिकली कहते हैं कि लॉंग आर्म्स अदि लौ, तीस बतिस साल के बाद उनका वो बीच में पाकिस्तान भाग गए, फिर नेपाल भाग गए, नेपाल में पोखरा में काफी दिन चिपके रहे, इधर उध तो आज उनको पकड़ा गया है, और CBI टीम जो है, उनको प्रोक्लेंड आफेंडर्स के नोटिस लेके दिल्ली से आई है, और उनको हिरासत में ले लिया है, अब वो दे विल फेस ट्राइल, पांच में से दो अलरड़ी गुजर चुके हैं, एक जैल में है, लाइफ सेंटे अब ही बाकी जो यह दोनों पकड़े गए हैं, जो भगड़े थे, जो आपसकंडर थे, अब वो ट्राइल फेस करेंगे, इसके साथ मिरवाई साब की कतल का जो है, सभी अक्यूस्ड जो है, वो, दे विल बड़ तो जस्टिस, अज दे से इन इंग्लेश, इतना ही कहना था, आज की प्रेस बेखी दिया, थेंक्यू, इनके नाम आप दुबारा बोले के अयूबडार होगे, आप सब लोगों को PCR की इमेल की अड्रेस लिस्ट में होंगे, जरूर, तो पर फिर भी मैं पढ़ लेता हूँ, जाबेद अहमद भट, कोड अजमल खान, सान अफ लेट हवि दूसरे का नाम है, जो ट्रिगर जलाने वाला है, वो जो बेडरूम में गया था, कोड बिलाल, सन अफ लेट महमद रमजान भट, रेजिदेंट अफ डंडर क्षा, इफ आम प्रणांसिंग ने रेव करक्ली, बटमालू से नागर, तो ये SIA की इन्वेस्टिकेशन के दोरा ये इंटेलिजेंस जनरेट हुआ था, तो इस इंटेलिजेंस को आगे डिवलप करके, हमने अभी CBI की मदद कर दी, उनकी प्रोक्लेम्ड अफेंडर्स को पकड़के उनके हवाले कर दी, ताकि वो जस्टिस के सामने आए, जस्टिस फेस करे, और बाकी की जो ट्राइल है, वो जो ट्राइल से भाग गए थे, अब वो ट्राइल को सामना करें, हमने कहा कि SIA की इंटेलिजेंस के जरीए, हमने आपरेशन के जरीए, हमने पकड़ा और पकड़के, अभी CBI को इंफर्म किया, CBI की टी में आ चुकी है, अब उनको हमने हंड़ोर कर चुके, अब वो ले सबीरे प्रीपिंग में इतना ही कह पाएंगे, लाकि जो है, हमने हैं।